अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं सफदर खान kayani, आप देख रहे हैं मेरा channel voice of kayani। Channel पे आप न्यू है तो चैनल को लाजमी subscribe कीजिएगा और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम से डिलीवर होता रहे। फ्रेंड्स, हम आज भी डॉक्यूमेंट पे ही बात करेंगे और Pharmaceutical के डिपार्ट quality control से बात करेंगे और वहाँ पे ऑपरेशन जो टेस्टिंग होती है उससे रिलेटेड आज हम बात करेंगे। आपको पता है कि Pharmaceutical industry की जो लेबॉर्ट्री है बड़ी क्रिटिकल रोल है, उसका बड़ा इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट होता है और इस पर नंबर ऑफ टेस्ट किए जाते हैं। हर कैटेगराइज करके चीज़ों की टेस्टिंग हो रही होती है और सेक्शन वाइज चीज़ों की टेस्टिंग होती है। वहाँ पे पैकेजिंग मटेरियल का सेक्शन भी होता है, rawmaterial का सेक्शन भी होता है, फिनिश प्रोडक्ट और semi finish and so on, ये सारे सेक्शन में लोग अपने अपने एरिया में काम कर रहे होते हैं। bestpractice आपको यही कहती है कि आप इन तमाम एरिया को लेकर चलेंगे। लेकिन इसमें जो टेस्टिंग, जो आप किसी चीज़ को प्रोडक्ट को रिलीज़ कर देते हैं लेकिन आप उसको दोबारा टेस्टिंग क्यों करते हैं? Pharmaceutical में एक ऑपरेशन है, एक टेस्टिंग का क्राइटेरिया जिसको हम Re-Testing कहते हैं। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि Re-Testing होती क्या है और इसको क्यों किया जाता है और अगर इसको न किया जाए तो उसके क्या disadvantages है और, और किया जाए तो उसके क्या advantages हैं, इस पे हम बात करेंगे। और इसको pharma में industry में और डिपार्टमेंट में एग्जीक्यूटिव सिस्टम क्या होता है, इसको, इसको ऑपरेशन में कैसे लाया जाता है, हम इस इन चार सिनेरियो से इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे कि Re-Testing होती क्या है, यानी rawmaterial की या सेमी फिनिश की या फिनिश प्रोडक्ट की Re-Testing क्या होती है। और उसके लिए बाकायदा एक पर्टिकुलर गाइडलाइन है, आपको सी जी एम पी पे इसकी गाइडलाइन दी गई है और I S O 14001 में भी आप गाइडलाइन दी गई है। प्रॉपर तरीका दिया गया है कि आप इसको, इस एक्टिविटी को rawmaterial की Re-Testing के ऑपरेशन को कैसे परफॉर्म करेंगे और कैसे अपनी bestpractice का पार्ट बनाएंगे। इस पे हम आज थोड़ी सी बात करेंगे और बड़ा बेनिफिशियल पॉइंट है और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो देखिए, किस जब भी कोई आप rawmaterial आपके पास सप्लायर आता है या कंसाइनमेंट आती है quality control में टेस्टिंग के लिए, तो जब आप उसको टेस्ट करके रिलीज कर देते हैं अपने तमाम पैरामीटर को देखते हुए, सिस्टम को देखते हुए, तो आप गाइडलाइन आपको यही कहती है कि आपने उसको रिलीज कर दिया लेकिन आप, आप प्रोडक्शन में चला या टेस्टिंग में डिस्पेंसिंग में यूज़ हो रहा है, लेकिन उस पर जो मैन्युफैक्चरर या सप्लायर आपको जो एक्सपायरी दे रहा है, लेट सपोज उसकी एक्सपायरी है तीन साल, चार साल या पाँच साल या दो साल, तो आप उस एक्सपायरी तक उसको रिलाय, रिलाय नहीं करेंगे। यानी तीन साल तक एक बार टेस्ट करने के बाद उसको तीन साल तक उसी टेस्टिंग की बेस पर उसको यूज़ नहीं करेंगे। ये क्राइटेरिया नहीं है, गाइडलाइन आपको इस, आपको इससे मना करती है। गाइडलाइन कहती है कि जब भी आप किसी rawmaterial को रिलीज़ कर देंगे, लेट सपोज अगर उसकी एक्सपायरी तीन साल की है, तीन साल तक बाद तक उसको यूज़ कर सकते हैं, तीन साल तक उसको यूज़ कर सकते हैं, चार साल तक उसको यूज़ कर सकते हैं, तो लेकिन आपका क्राइटेरिया ये होगा जब भी आप किसी rawmaterial को रिलीज़ करेंगे तो उस पर आप एक रीटेस्ट की डेट देंगे। वो कंपाउंड टू कंपाउंड वेरी करती है, आ, वो हम डिस्कस करेंगे वो क्या होती है, इसको क्यों करते हैं हम वो भी बात करेंगे।
अगर कोई भी आपका एपीआई है, यानी जिसको हम एक्टिव इंग्रेडिएंट, जिसको हम जेनेरिक भी कहते हैं, जो प्रोडक्ट का जेनेरिक होता है, उसको जब भी आप टेस्ट करके रिलीज करते हैं तो उसकी जो री टेस्टिंग की जो डेट होती है वो आप वन ईयर देते हैं। याद रखिएगा, जो एक्टिव एपीआई होते हैं उनकी रीटेस्टिंग की डेट वन ईयर दी जाती है, यानी वन ईयर के बाद उसको आप दोबारा टेस्ट करेंगे। जैसे वन ईयर आएगा तो आप उसको आप यानी यानी आपने सितंबर 2020 में उसको रिलीज किया है तो सितंबर 23 में आप उसको दोबारा रिलीज करेंगे। अगर वो इन्वेंट्री में मौजूद है, वेयर हाउस में रखा हुआ है, बच गया है, अल्दो कि उसकी एक्सपायरी 2025 है, लेकिन आप 2023 में उसको दोबारा टेस्ट करेंगे वन ईयर के बाद। ये गाइडलाइन कहती है। यह है एपीआई का केस। इसी तरह अगर जो एक्सीपिएंट्स होते हैं प्रोडक्ट के अंदर, जेनरिक के अलावा बहुत सारे एक्सीपिएंट्स यूज होते हैं, तो उनका क्राइटेरिया है कि उनकी हमेशा जब भी आप रीटेस्टिंग की डेट देंगे तो वो टू इयर्स होगी। या देखिए, अगर एक्सीपिएंट कोई आप पास कर रहे हैं 2022 में और उसकी एक्सपायरी है 2025, यानी तीन साल की एक्सपायरी है उसकी, तो आप तीन साल तक उसको रिलाई नहीं करेंगे। अगर आप दोबारा बैच बना रहे हो तो दो साल बाद उसको दोबारा टेस्ट करेंगे एक्सीपिएंट के केस में। फॉर एग्जाम्पल, आपने जो उसको रिलीज किया है 2022 में, ठीक है, किसी एक्सीपिएंट का केस है और उसकी एक्सपायरी है 2025 तक, लेकिन अगर आप, आप 2024 में उसको दोबारा बैच बना रहे हो और वो इन्वेंट्री में मौजूद है, अभी बचा हुआ है, तो आप पहले वाली टेस्टिंग की बेस पर उसको रिलीज नहीं करेंगे। 2023 में आप उसको दोबारा जो टेस्टिंग की होगी उसकी बेस पर उसको दोबारा डिस्पेंसिंग के लिए रिलीज करें। ये है क्राइटेरिया एक्सीपिएंट और एपीआई की हमने बात कर दी। फिर एक चीज़ होती है, फ्लेवर्स होते हैं आपके पास बहुत सारे Pharmaceutical में, मेडिसिन में बहुत सारे फ्लेवर्स, एसेंस वगैरह यूज होते हैं, तो वो सेंसिटिव होते हैं। उसके केस में हमेशा याद रखिएगा, गाइडलाइन ने यही कहा है कि उस जब जब भी उसको रिलीज करेंगे तो उसके लिए आप जो रीटेस्टिंग की डेट देंगे वो सिक्स मंथ होती है। ये ये पॉइंट सारे आप याद कर लीजिएगा। जब एक्सी फ्लेवर्स का केस कोई देंगे, जो एसेंस आप रिलीज करेंगे, तो उसके केस में जो होगा हमेशा सिक्स मंथ की एक्सपायरी होगी, सिक्स मंथ की रीटेस्ट आप देंगे। ये तीन क्राइटेरिया किसी भी Raw Material को। लेकिन फिर इसके अलावा आप, आप थोड़ी सी प्रोडक्शन में आ जाए, लेट सपोज कोई आपकी कोई मैन्युफैक्चरिंग के दौरान कोई सेमी फिनिश प्रोडक्ट आती है, फॉर एग्जांपल कोई बल्क आया, कोई ग्रेन्यूल्स आए, आपको टेस्टिंग के लिए आए, आपने टेस्ट करके रिलीज कर दिया, लेकिन कोई क्रिटिकल कंडीशन ऐसी हुई, प्लांट बंद हो गया या कुछ और सिनेरियो हो गया, सिस्टम ऑपरेशन में नहीं लाए या कुछ और व्हाट एवर इंटरनल प्रॉब्लम जो भी थे, तो उस बैच को होल्ड कर दिया गया। तो उसका क्राइटेरिया ये है कि जो सेमी फिनिश प्रोडक्ट होती है प्रोडक्शन की, तो उनको हमेशा टू मंथ्स के लिए आप रीटेस्ट के लिए होल्ड कर सकते हैं। यानी अगर आपने आज सितंबर में उसको रिलीज़ किया है सेमी फिनिश प्रोडक्ट को, तो नवंबर तक वो वैलिड है, नवंबर तक प्रोडक्शन को लोग उसको अपने आप आप रख सकते हैं, उससे पहले यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने उस बैच को होल्ड कर दिया तीन महीने के लिए, तो फिर उसको उनको दोबारा उस बैच की टेस्टिंग, उस सेमी फिनिश प्रोडक्ट की टेस्टिंग करानी पड़ेगी, फिर वो प्रोडक्शन में ले सकेंगे। ये सेमी फिनिश का क्राइटेरिया टू मंथ्स का। ये हो गई बात रीटेस्टिंग मटीरियल की। फिर एक चीज़ और है कि अगर जो आपका री टेस्टिंग जो मटीरियल आप देते हैं, किसी Raw Material को रीटेस्टिंग की डेट देते हैं, लेकिन वो जो आपने रीटेस्टिंग की डेट दी, लेट सपोज किसी एक्सिपिएंट या एक्टिव या किसी और एसेंस वगैरह को, लेकिन उस रीटेस्टिंग की डेट के बाद भी वो वहाँ रखा रहा है, फिर भी इन्वेंटरी में मौजूद है, तो फिर आप क्या करेंगे? फॉर एग्जांपल आपने आ, किसी एपीआई को सिक्स मंथ एक वन ईयर की एक्सपायरी रीटेस्टिंग की डेट पर रिलीज कर दिया, लेकिन वन ईयर के बाद भी वहाँ इन्वेंट्री मौजूद है और वन ईयर के बाद फिर बैच बन रहा है, तो फिर क्या करेंगे? तो वो दोबारा आपके पास रीटेस्टिंग के लिए आएगा। यानी जब सेकंड टाइम कोई चीज़ रॉ मटेरियल या एक्सिपिएंट या फ्लेवर्स टेस्टिंग के लिए रीटेस्टिंग के लिए आएंगे तो उसका फिर फिर क्राइटेरिया डिफरेंट है। गाइडलाइन फिर यही क्या है, फिर जो अगर सेकंड टाइम किसी प्रोडक्ट को आप टेस्ट कर रहे हैं सेकंड से थर्ड टाइम पे, तो उसके लिए क्या है कि फिर जो आप रीटेस्ट देंगे, अगर एपीआई का केस है तो फिर आप एपीआई केस में सिक्स मंथ देंगे। याद रखिएगा, फर्स्ट रीटेस्टिंग पे डेट वन ईयर होती है, सेकंड टाइम रीटेस्टिंग करेंगे तो आप उसकी रीटेस्टिंग की डेट फिर सिक्स मंथ देंगे। और इसी तरह एक्सिपिएंट अगर सेकंड टाइम रीटेस्टिंग कर रहे हैं तो फिर वो वन ईयर पे रीटेस्टिंग आ जाएगी, उसकी मंथ रिड्यूस हो जाएंगे। और इसी तरह जो फ्लेवर्स है उसकी वही सिक्स मंथ रहती है, प्रैक्टिस यही है, ये गाइडलाइन नहीं आपको दिया हुआ। जो फ्लेवर एसेंस होता है उसको दोबारा भी अगर थर्ड टाइम भी सेकंड टाइम भी रीटेस्टिंग कर रहे हैं तो उसका जो है वो सिक्स मंथ ही रहेगा। अब हम बात करते हैं इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों, क्राइटेरिया क्या है। इसकी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस ये है कि देखें आ, कोई भी चीज़ मटेरियल अगर लेट सपोज आपने आज रिलीज किया है उसको और उसके उसकी आपने एक्सपायरी रीटेस्टिंग डेट वन ईयर दी है और वन ईयर के दौरान और वो छः बार डिस्पेंस हुआ है, यानी छः बार वो कंटेनर खुले हैं और उसके बावजूद इन्वेंट्री में मौजूद है और वो वेयर हाउस में रखा हुआ है, तो याद रखिए कोई चीज़ खुलती है और बंद होती है, कंटेनर्स खुलते हैं तो बंद होते हैं, तो उसके लिए उसका क्राइटेरिया यही है कि वो उसकी जो एफिकेसी होती है, उसकी जो परफॉर्मेंस होती है, उसकी जो पोटेंसी होती है, उसकी जो प्योरिटी होती है वो वो नहीं रहती, उसमें स्लाइटली चेंज आ जाता है, या उसकी पोटेंसी गिर जाएगी या उसका मॉइस्चर बढ़ सकता है। तो इसीलिए कहा गया है, गाइडलाइन ये कहा है कि अच्छी क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने के लिए ये रिसर्च बेस है कि जो डेट्स मैंने आपको बताई हैं कि सिक्स मंथ है, वन ईयर है, टू ईयर है और टू मंथ्स है, ये रिसर्च बेस्ड स्टडी होती है जिसकी बेस पे गाइडलाइन आपको दिया है कि इस इस सिनेरियो में आप उस चीज़ को दोबारा टेस्ट करेंगे ताकि पता चल जाए कि वो जो आपने चीज़ जो पहले रिलीज की है इस दौरान उसमें क्या चेंजेस आई है और उसको आप दोबारा चेक करें, क्यों? ताकि क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट आप प्रोड्यूस करें। मैंने आपको रीज़न बताया इसको रीटेस्टिंग करने का रीज़न क्या है, ताकि आप क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट रिलीज करें और जो आप मटेरियल रिलीज कर रहे हैं ताकि आपको उसकी एक्चुअल चीज़ पता चल जाए कि वो जब एक्चुअल है, है क्या, उस पर जो वेरिएशन है उसको आप डिटेक्ट कर लें। तो इसके लिए एक और एक और ये बात यहाँ तक क्लियर हो गई उसका रीज़न क्या है। अब हम बात करते हैं कि इसमें टेस्टिंग क्राइटेरिया क्या होता है रीटेस्टिंग के लिए। देख लीजिएगा, जब भी आप न्यू फर्स्ट टाइम किसी कंसाइनमेंट को रिलीज करते हैं, लेट सपोज के अंदर दस टेस्ट हैं, तो रीटेस्ट के केस में उसका नंबर ऑफ टेस्ट रिड्यूस हो जाते हैं और उसमें जो क्रिटिकल टेस्ट होते हैं हमेशा वही परफॉर्म किए जाते हैं। सबसे पहले जो देखा जाता है अपीयरेंस। फॉर एग्जाम्पल एक साल कंटेनर रखा हुआ है या दो साल रखा हुआ है, उस दौरान उसकी अपीयरेंस में कोई चेंजेस तो नहीं आई, ये टेस्ट लाजमी किया जाता है। आइडेंटिफिकेशन का टेस्ट न भी करे कोई इंपॉर्टेंस नहीं, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम आइडेंटिफाइड हो चुका होता है, क्योंकि वही चीज़ है।
ठीक है? इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है लॉस एंड ड्राइंग का टेस्ट या वाटर कंटेंट का टेस्ट, ये लाजमी किया जाता है। और थर्ड टेस्ट जो होता है एसए का टेस्ट, ये नीचे तीन टेस्ट आप लाजमी परफॉर्म करते हैं और सॉल्युबिलिटी भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि कोई चीज़ मॉइस्चर लेके रखे रखे हो सकता है हार्ड तो नहीं, सॉल्व नहीं की, उसकी सॉल्युबिलिटी में इफेक्ट तो नहीं आ रहा। ये तीन चार पैरामीटर के टेस्ट जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लॉस एंड ड्राइंग का टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसकी बेस पे आप पोटेंसी निकालते हैं। एस एस के साथ एज पोटेंसी और ड्राइड परसेंटेज पोटेंसी चेक कर रहे होते हैं, उसकी चीज़ की प्योरिटी का अंदाजा होता है। तो जब आप रिलीज दे देते हैं सेकेंड टाइम, तो फिर आप नए टैग बनाते हैं, नए सिस्टम में पोटेंसी जनरेट करते हैं, वेयर हाउस को इंटीमेट करते हैं और वेयर हाउस जब भी उस रीटेस्टिंग के बाद जो है जो आप पोटेंसी देते हैं, फिर एक न्यू पोटेंसी चली जाती है जिसकी बेस पे डिस्पेंस हो रहा है, तो वेयर हाउस वाले फिर लोग वही पोटेंसी यूज करते हैं। अब इसके लिए एक और फेलियर जो अक्सर लोग कर जाते हैं कि इस पर रिलीज लेवल कैसे लगाएंगे। याद रखिए जब भी आप किसी रॉ मटेरियल को रिलीज करते हैं तो जो सैम्पलिंग का लेवल होता है, जब किसी कंटेनर की सैम्पलिंग करते हैं वो लेवल ऊपर लगता है और रिलीज का लेवल उसके नीचे लगता है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं कि जैसे मैं मिसाल के तौर पे आपको कह रहा हूँ, आपके पास ये लेवल है, लेट सपोज ये सैंपल का, आपने किसी कंटेनर में सैम्पलिंग की, किसी कंटेनर में सैम्पलिंग की, ये लेवल लगा दिया। अब अब लेवल लगा हुआ है, आपने एक दिन बाद इसको रिलीज करना चाह रहे हैं, तो रिलीज का क्राइटेरिया क्या है, जब भी रिलीज लेवल लगेगा वो इसके यहाँ पे नीचे लगाया जाता है। याद रखिए ये इस जगह पे ये ये bestpractice का पार्ट है। ये सैंपल का लेवल लग गया, ये इसके रिलीज का लेवल इसके नीचे लगता है। ये येलो कलर का होता है और ये ग्रीन कलर का होता है। ये कलर कोडिंग्स होती है लेवल्स की अपनी जगह पे। ये लेवल होता है सैम्पलिंग का लेवल येलो और रिलीज का लेवल ग्रीन का होता है। कुछ लोग क्या करते हैं, सैम्पलिंग का लेवल लगा दिया कंटेनर के ऊपर और रिलीज का लेवल लगाने जा रहे हैं, यहाँ लगा दिया या यहाँ लगा दिया या यहाँ लगा दिया, कहीं और लगा दिया, इसके साथ में लगाया, ये गलत प्रैक्टिस है। हमेशा याद रखिएगा जो रिलीज का सैम्पलिंग का लेवल ये ऊपर लगता है और रिलीज का लेवल उसके नीचे इस इसके ऊपर इस तरीके से लगाया जाता है। ये फर्स्ट वाली टेस्टिंग की बात है। लेकिन अगर आपने उसकी re-testing करनी है, जब आप रीटेस्टिंग पे दोबारा सैंपल करेंगे और दोबारा रिलीज कर लेंगे, उसका क्राइटेरिया ये कि जो पहले के लेवल लगे हुए हैं ये इनके ऊपर आप दोबारा सैंपल का लेवल लगा देंगे और इसके ऊपर दोबारा रिलीज का लेवल लगा देंगे। अब जो एक्टिविटी परफॉर्म होगी इस नए लेवल के अगेंस्ट होगी, नए नई पोटेंसी के अगेंस्ट होगी। ठीक है, ये ये एग्जांपल हमने इसको समझ लिया। अब इसमें एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये industry में या लेबोरेटरी में एग्जिस्टिंग सिस्टम क्या होता है, इसको किया किस तरह के जाता है। तो इसके लिए कुछ लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती है, जो क्वालिटी इंचार्ज या क्वालिटी एग्जीक्यूटिव्स लोग होते हैं या क्वालिटी के सीनियर्स लोग होते हैं, वो at the beginning of the month यानी हर महीने के स्टार्ट पे अपने पास सिस्टम में अगर सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनी है या मैनुअली काम हो रहा है तो अपने रिकॉर्ड रजिस्टर से और सॉफ्टवेयर से चेक करता है कि किन किन मटेरियल की रीटेस्टिंग डेट ड्यू है, तो वो एक लिस्ट बना के वेयर हाउस इंचार्ज को दे देता है। तो उनको बता दिया जाता है कि इस हर महीने हर महीने चेकिंग होती है, क्योंकि हर महीने हर कंटेनर किसी भी मटेरियल की रीटेस्टिंग डेट आ रही होती है, तो वो उस पर चेक करके उसकी रीटेस्टिंग लिस्ट निकाल के सॉफ्टवेयर, अगर सॉफ्टवेयर बेस्ड है सॉफ्टवेयर से इंटीमेट कर सकते हैं, अगर मैनुअल है तो मैनुअल सिस्टम के अगेंस्ट भी निकाल के वेयर हाउस इंचार्ज को इंटीमेट कर देता है कि ये कंटेनर ये मटेरियल रीटेस्ट पे आ गए हैं, अब आप बताएं कि इसके इन्वेंट्री पे ये मटेरियल अवेलेबल है या नहीं। तो वहां से अलाइनमेंट वो करके अगर अवेलेबल होता है तो फिर उसकी रीटेस्टिंग डेट असाइन करते हैं और उसकी न्यू पोटेंसी न्यू क्राइटेरिया उसको देते हैं और उसके अगेंस्ट का काम हो रहा है।
तो ये है प्रोसेस इंडस्ट्री के अंदर कि किसी रॉ मटेरियल को रीटेस्टिंग करने का तरीक़ाकार। हमने डिस्कस किया कि वो होता क्या है और इसको करते क्यों हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। अगर आप इसको नहीं करते तो डेफिनेटली उस प्रोडक्ट की पोटेंसी जो आप डिस्पेंस कर रहे होते वो वैसी नहीं होती। इसलिए इसकी पोटेंसी एक्यूरेट मालूम करने के लिए क्राइटेरिया ये है कि अगर उसकी एक साल बाद, छः महीने बाद या दो साल बाद जब उसको चेक किया जाए तो उसकी पोटेंसी उसी के तहत पता चल जाए कि अब इसकी एग्जिस्टिंग पोटेंसी क्या है एक साल बाद, कितना इस पर चेंज आ गया। लेट सपोज फर्स्ट टाइम पे 99.9 थी तो डेफिनेटली एक साल बाद या दो साल बाद 98 भी हो सकती है, 98 पॉइंट समथिंग भी हो सकती है, 97 भी हो सकती है, क्योंकि वो कंटेनर जब खुलता है और बंद होता है तो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है, जिससे उसकी प्योरिटी में फ़र्क आता है। ये यही वजह होती है, यही गाइडलाइन होती है। तो हमेशा आप जब भी आप किसी कंटेनर को रिलीज़ करते हैं, रॉ मटेरियल रिलीज़ करते हैं, चाहे वो तीन साल की सप्लायर या मैन्युफैक्चरर आपको एक्सपायरी देता है, लेकिन आप उसको एक साल बाद दोबारा टेस्ट करते हैं। ये bestpractice का पार्ट है और ये सी जी एम पी गाइडलाइन और I S O fourteen thousand आपको यही कहता है कि आप इस तरह किसी भी मटेरियल को टैकल या हैंडल करेंगे, रॉ मटेरियल को। रॉ मटेरियल हो गया, एक्सिपिएंट्स हो गया और जो भी फ्लेवर्स व्हाटएवर। तो ये हमने बहुत आसान और इजी वे में समझा, एग्जांपल के साथ समझा कि इसकी डॉक्यूमेंटेशन भी इसी तरीके से होगी, ठीक है। इसका रजिस्टर होता है लेबोरेटरी के अंदर, अलग से रीड, रीड डॉक्यूमेंटेशन इसकी अलग से होती है, रिटेस्ट सैंपल्स की एंट्री होती है बाकायदा, वो एक सिस्टम बना होता है उसके अगेंस्ट ही सारा उसके तहत काम हो रहा होता है, एक प्रोटोकॉल और उसकी बाकायदा एक एस ओ पी होती है। तो ये था, हमने आज डिस्कस किया कि रीटेस्टिंग होता क्या है रॉ मटेरियल की और क्यों करते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और कैसे करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आज हमने डिस्कस की। इंशाल्लाह हम फिर किसी और टेस्टिंग पैरामीटर को या किसी और इंडस्ट्रियल डॉक्यूमेंट को लेके आएंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त, thank you, अल्लाह हाफिज़।